हेलो दोस्तों, आज एक हम ऐसा म्यूचुअल फंड लेकर आ गए हैं जहां सेफ्टी और रिटर्निंग दोनों का कॉम्बिनेशन हो। तो आज मैं इसी तरह के बेस्ट म्यूचुअल फंड लेकर आपके लिए आ गया हूं और इस म्यूचुअल फंड का फुल इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ हिंदी में रखने वाला हूं। एक एक पॉइंट पे बिल्कुल विशेष रूप से चर्चा करेंगे और यह वीडियो काफ़ी लंबा भी नहीं होने वाला है, बिल्कुल शॉर्ट टाइम सात से आठ मिनट के अंदर में मैं इस वीडियो को ख़त्म करने वाला हूं। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा ताकि आपसे किसी भी तरह की मिस्टेक नहीं हो, कोई छूट नहीं हो। और इसके बारे में एजुकेशन पर्पज़ से मैं वीडियो रख रहा हूँ, इसके बारे में नॉलेज रखना आपको काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि कभी भविष्य में इन्वेस्टमेंट करना हो या कोई इन्वेस्टमेंट कर रहा हो तो उसके बाद उस पर आप उसको बता सकते हैं, समझा सकते हैं। तो चलिए आज मैं इस म्यूचुअल फंड का डिटेल रिव्यू शुरू करता हूं। वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपसे कोई चीज़ मिस नहीं हो। तो आज का जो म्यूचुअल फंड है वह है ICICI Prudential equity and debt fund, यानी यह आईसीआईसी कंपनी का बेस्ट म्यूचुअल फंड है, जहां इक्विटी, जहां ये पैसा बनाकर देती है और डेप्ट ये सेफ्टी देती है। तो ICICI Prudential equity and debt fund, आज मैं इसी का फुल रिव्यू करने वाला हूं। तो ये हो गया म्यूचुअल फंड ने। इसके एनएवी प्राइस की बात किया जाए, यानी इस म्यूचुअल फंड का एक यूनिट की कीमत क्या है, तो जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूं उस समय इस म्यूचुअल फंड में इसके एनएवी प्राइस जो है वह चार सौ इकतीस रुपया जीरो फाइव जीरो फाइव पैसा है। तो ये हो गया इसका एनएवी प्राइस। इस म्यूचुअल फंड को कस्टमर के तरफ से रेटिंग जो मिली है फाइव स्टार की रेटिंग मिली हुई है। देखिए यहाँ रेटिंग जो है इसका फाइव स्टार है। और इस म्यूचुअल फंड का फंड साइज का बात किया जाए, यानी इस म्यूचुअल फंड में अभी तक लोगों ने एसआईपी के माध्यम से लगाया हो या जब यह फंड लॉन्च हुआ होगा एनएफओ में तो एनएफओ में इन्वेस्टमेंट किया हो या वन टाइम इन्वेस्टमेंट करता हो, मैंने लमसम इन्वेस्टमेंट, तो जिस भी तरीका से इसमें इन्वेस्ट किया जा रहा हो, लेकिन अभी तक लोगों ने इस म्यूचुअल फंड में चालीस हज़ार पंचानवे करोड़ रुपया लगा दिया हुआ है। अब बात कर लेते हैं कि इस म्यूचुअल फंड में यदि आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो मिनिमम इन्वेस्टमेंट आपका क्या होने वाला है। तो एसआईपी में यानी सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, यानी हर महीने हर महीने के किसी फिक्स तारीख को आप फिक्स अमाउंट जो है सेटिंग कर दीजिए, जो हर महीने आपके अकाउंट से डिडक्ट हो जाएंगे। तो इसमें मिनिमम एसआईपी जो है आप मात्र सौ रुपया से कर सकते हैं। उसके बाद बात कर लेते हैं मिनिमम लमसम यानी वन टाइम इन्वेस्टमेंट। तो इसमें मिनिमम लमसम आप पाँच हज़ार रुपया से कर सकते हैं, पाँच हज़ार से कम में लमसम इन्वेस्टमेंट नहीं होने वाला है। उसके बाद होल्डिंग की बात कर लिया जाए, यानी म्यूचुअल फंड में आपने तो पैसा लगा दिया, लेकिन इस कंपनी के जो फंड मैनेजर है वह इस चालीस हज़ार पंचानवे करोड़ रुपया को कहाँ कहाँ लगाया है। तो इसकी होल्डिंग की बात कर दिया जाए तो ये इक्विटी सेक्टर का फंड है, यानी इसके पैसे जो है इक्विटी सेक्टर में भी है और डेप्ट में भी है। तो इक्विटी सेक्टर का है, डिफरेंट डिफरेंट कंपनियों में एक कंपनियों में अभी तक इसके पैसे लगाए गए हैं, यानी इस म्यूचुअल फंड में एक सौ पैंसठ कंपनियों में इसके पैसे इन्वेस्ट किए गए हैं और डिफरेंट के मतलब हर सेक्टर में इसके पैसे लगाए गए हैं। तो जब हर सेक्टर में इन्वेस्टमेंट होना तो वहाँ सेफ्टी काफ़ी हो जाती है। इसका रीज़न क्या है कि मान लेते हैं कि यहाँ एक सौ पैंसठ कंपनियों में इन्वेस्टमेंट है, खूब नुकसान जाएगा तो इसमें दस बीस कंपनियां में नुकसान जाएगी, बाकी जो एक सौ चालीस पैंतालीस कंपनियां बचेंगे वो तो प्रॉफिट में रहेंगे, तो वो सब लेकर के इसको मैनेज कर लेते हैं, जिस कारण जो है यहाँ रिटर्निंग बना पाना भी आसान होता है और सेफ्टी लगभग मिल जाता है। उसके बाद होल्डिंग एनालिसिस की बात कर लिया जाए, यानी इस म्यूचुअल फंड में कितना पैसा कहाँ इन्वेस्टमेंट है, तो इक्विटी सेक्टर में सड़सठ पॉइंट सात परसेंट है, यानी पैसा बनाने का जो मशीन है ना उसमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है, यानी सड़सठ पॉइंट सात परसेंट इक्विटी सेक्टर में है। डेब्ट में अठारह पॉइंट फाइव परसेंट, जहाँ सेफ्टी है वहाँ अठारह पॉइंट फाइव परसेंट का इन्वेस्टमेंट है और कैश काफ़ी रखे गए हैं, यानी ग्यारह पॉइंट सिक्स परसेंट कैश रखे गए हैं, यानी इतना कैश रखना सही नहीं है, लेकिन यदि फंड मैनेजर इसको कैश रखे हैं तो वो अपने हिसाब से रखे होंगे, जो भी हो। उसके बाद बात कर लेते हैं इसका एक्सपेंस रेशियो, यानी म्यूचुअल फंड में यदि आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो कहाँ कहाँ कितना चार्ज देना पड़ेगा। तो एक्सपेंस रेशियो इसका जीरो पॉइंट नाइन एट परसेंट है, exit load one percent within one year और stamp duty charge zero point zero zero five percent है। यानी एक्सपेंस रेशियो और स्टैम्प ड्यूटी चार्ज को कैसे लिया जाता है, तो जब आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करेंगे, एसआईपी के माध्यम से करें या लमसम के माध्यम से करें, तो जब आप इन्वेस्टमेंट करेंगे ना तो उस मैच उसी समय आपको एनएवी अलॉटमेंट होती है। जब आपका पैसा कट जाता है तो, तो जो एनएवी अलॉटमेंट होती है उसी एनएवी में एक्सपेंस रेशियो और स्टैम्प ड्यूटी चार्ज को सेट कर दिया जाता है और पैसा काट लिया जाता है, जो चीज़ आपको पता नहीं चलेगा। लेकिन एग्जिट लोड एक प्रकार का पेनाल्टी है, यानी आप, आप यदि पैसा इस म्यूचुअल फंड में लगाए हैं और एक साल के पहले आप अपना पैसा इस म्यूचुअल फंड से निकाल रहे हैं तो आपको एक परसेंट एग्जिट लोड के रूप में देना पड़ेगा, जो इसमें पता चल जाएगा। वहीं तीन सौ पैंसठ दिन के बाद यानी एक साल के बाद यदि पैसा निकालेंगे तो आपको एग्जिट लोड पता नहीं चलेगा। उसके बाद बात कर लेते हैं टैक्स का। तो टैक्स जो है वन ईयर बिफोर बीस परसेंट, आफ्टर वन ईयर साढ़े बारह परसेंट, यानी इस म्यूचुअल फंड में आपने पैसा जब इन्वेस्ट किया तो इन्वेस्टमेंट जो है आपका जिस डेट में हुआ है उसके एक साल के अंदर यदि आप अपना पैसा इसमें से निकालते हैं तो आपको 20 परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। जो आपका प्रॉफिट होगा, इन्वेस्टमेंट अमाउंट पर टैक्स नहीं लगता है, जो प्रॉफिट होगा उस पर 20 परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। वहीं एक साल के बाद यदि अपना पैसा निकालते हैं तो आपको साढ़े बारह परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। जो आपका प्रॉफिट बनेगा ना, सिर्फ उसी पर साढ़े बारह परसेंट टैक्स लगने वाला है।
इन्वेस्टमेंट अमाउंट पर टैक्स नहीं लगता है। तो आपने ओवरऑल इसके बारे में इतनी तो जानकारी हासिल कर ली, लेकिन अब बात कर लेते हैं कि इस म्यूचुअल फंड ने रिटर्निंग कितना दिया है, क्या-क्या, किस समय कितना रिटर्निंग दिया है। तो इस म्यूचुअल फंड ने पाँच सालों में चौबीस पॉइंट तिहत्तर परसेंट का रिटर्निंग दिया है, वहीं तीन सालों में तेईस पॉइंट चालीस परसेंट का रिटर्निंग दिया है और एक साल की बात किया जाए तो एक साल में इस म्यूचुअल फंड ने उनचालीस पॉइंट उनतीस परसेंट का बेहतर रिटर्निंग निकाल कर दिया है। तो ओवरऑल इसकी रिटर्निंग भी काफ़ी अच्छी है। म्यूचुअल फंड मेरे हिसाब से काफ़ी बेस्ट है। अगर बेस्ट नहीं रहता तो इसे फाइव स्टार की रेटिंग नहीं मिलती। तो दोस्तों, ये ICICI Prudential equity and debt fund का रिव्यू आपको कैसा लगा, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करके जरूर जाइएगा। और यदि इस चैनल पर पहली बार आए हैं, मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाला हर एक इंटरेस्टेड और इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलिए मिलेंगे अगले टॉपिक पर, तब तक के लिए जय हिंद।